अगर नमस्कार, अगर हम bade Miyan chhote Miyan movie की बात कर रहे हैं तो bade Miyan chhote Miyan movie एक ऐसी मूवी है जो कि ऑडियंस के दिलों और दिमाग पर पूरी तरह से राज करना चाहती है। हम ये चीज क्यों कह रहे हैं, ये चीज तो शायद आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, अगर नहीं समझ में आ रहा तो इस चीज को हम रिवील करेंगे। जैसे आप लोग देखा होगा 250 करोड़ के आसपास में बनी हुई यानी bade Miyan chhote Miyan movie आज Akshay Kumar एंड Tiger Shroff इस मूवी के सिर्फ प्रमोशन के लिए इतना ज्यादा मेहनत करते हुए नजर आ रहे हैं जिसकी शायद आप कल्पना भी नहीं कर सकते। इसका कारण बस यही है कि शायद मूवी में उस लेवल की मेहनत नहीं हुई है जो कि इन लोगों को इतनी ज्यादा इस मूवी के प्रमोशन करने की जरूरत पड़ रही है। यानी मूवी के प्रमोशन को लेकर के Akshay Kumar एंड Tiger Shroff बहुत ही ज्यादा सीरियसली चल रहे हैं आजकल, और बहुत ही ज्यादा। आप अगर गूगल सर्च पर जाएंगे तो वहां पर आपको हर तीसरे दिन या कहीं पर Akshay Kumar Tiger Shroff किसी शो में मूवी का प्रमोशन करते हुए नजर आएंगे, या फिर मूवी का सॉन्ग रिलीज होगा, या फिर मूवी का पोस्टर्स रिलीज होगा। बहुत सारी ऐसी ऐसी चीजें नई नई ला ला के रिलीज करते हैं। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा क्वेश्चन यही बनता है, कुछ यहाँ पर यानी कि ऑडियंस का कहना था, ऑडियंस ने एक सवाल का क्वेश्चन पूछा था यानी कि bade Miyan chhote Miyan movie के मेकर्स से, जहां की कहा था ऑडियंस ने कि इस मूवी में जो ढाई तीन सौ करोड़ का बजट लगा है, ये शायद बजट गया किधर है, क्या इस चीज का आपके पास हिसाब है? क्योंकि जैसे कि आदि पुरुष मूवी जैसी का भी बजट हमें समझ में नहीं आया था, पूरी तरह से बजट को खा लिया था शायद मेकर्स ने, लेकिन इसका इतना बड़ा अमाउंट नहीं है जिसकी उन लोगों को यानी कि एक डिटेल्स देना पड़ जाए। लेकिन यहाँ पर डिटेल्स देने का क्वेश्चन यही होता है, मूवी अगर अच्छी नहीं बनी है और मूवी का अमाउंट बड़ा बनाया बताया जा रहा है तो यहाँ पर भी मेकर्स थोड़ा संभावना में जनक जरूर हो जाते हैं। लेकिन इस मूवी से हम बड़ी उम्मीदें कर सकते हैं, इसलिए जैसे हमारे सामने पहली bade Miyan chhote Miyan movie जब रिलीज हुई थी गोविंदा एंड अमिताभ बच्चन के द्वारा, तो उस मूवी को आप लोगों ने 100% देखा ही होगा, और नहीं देखा होगा तो शायद सीने तो क्रिएट यानी कभी देखा ही होगा, यानी उसके डायलॉग सीने तो कभी थोड़ी ना थोड़ी क्लिप देखी होंगी। वहां से हमें पता चलता उस मूवी का जो एक्शन लेवल था, जो उसकी ग्रेविटी थी, जो उसके यानी कि कॉमेडी थी, हर एक चीज को यानी कि बहुत ही अच्छे से बनाया गया था। और उस समय मूवी जब बनी थी बहुत बड़े अमाउंट में नहीं बनी थी, लगभग 10 से 15 करोड़ के आसपास में बनी थी, और उस समय उस मूवी ने लगभग 100 करोड़ के आसपास कमाया था। अगर उसी अमाउंट को आज हम रिवील कर देते हैं तो शायद 1000 करोड़ के ऊपर वो अमाउंट जाता है, जो कि बहुत ही एक बड़ा अमाउंट है।
इसलिए देखो, मूवी के अमाउंट को हम कभी अंडर एस्टिमेट नहीं करते, बस एक यही कारण होता है मूवी को अच्छे लेवल पर रिलीज करने के लिए। यहाँ पर bade Miyan chhote Miyan movie जैसे ईद पर हमारे सामने रिलीज हो रही है, तो टाइगर श्रॉफ ने इस मूवी के लिए कुछ एक्स्ट्रा चार्जेस किए थे, लेकिन एक्स्ट्रा चार्जेस उनको पे नहीं किए गए और Akshay Kumar को भी एक्स्ट्रा चार्जेस कुछ पे नहीं किए गए। मूवी में कुछ कटौती की गई थी और मूवी का जो रिलीजिंग डेट है वो पोस्टपोन एक बार भी नहीं हुआ, जहां कि हमें 2023 में फिक्स कर दिया था, गया था और फिक्स करने के बाद उसी डेट पर मूवी को अभी तक कायम रखा गया है और उसी डेट पर अभी एक महीने के अंदर ही इस मूवी को रिलीज कर दिया जाएगा। सबसे बड़ी तो बात यही रही, यानी 2023 में इसका रिलीजिंग डेट फिक्स कर दिया गया था और 2023 से लेकर के आज तक मूवी का डेट वही रहा है। मूवी के डेट को आगे पीछे ऊपर नीचे बिल्कुल नहीं किया गया है और मूवी हमारे सामने रिलीज होगी, शायद अच्छी कमाई कर भी सकती है, इसकी कल्पना हम निश्चित रूप से नहीं कर सकते। फिलहाल आप लोग क्या सोचते हैं जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।